Hi guys welcome back to my channel. तो इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप अपने neck और Back में से अनवांटेड हेयर्स को कैसे निकाल सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊंगी, तो video का एंड तक ज़रूर देखिएगा। video अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगेगी, video को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. तो वैक्सिंग के लिए हमने यहाँ पे यूज़ किया हनी की कोल्ड वैक्स। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल वाली वैक्स है और हीटर में हमने अपनी नीड के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैक्स डाल ली है। जितनी आपको चाहिए उतनी ही आप वैक्स लें। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे बड़ी वाली स्ट्रिप्स ली हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है। आपको सिक्सटी सेवेंटी रुपीज़ में ये स्ट्रिप्स ईज़िली लोकल स्टोर से मिल जाएगी। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। और neck वैक्सिंग करने के लिए आप देख सकते हो सबसे पहले हमने पाउडर का यूज़ किया है। अगर आपके क्लाइंट को काफ़ी ज़्यादा स्वेटिंग की प्रॉब्लम है तो आप पहले थोड़ा सा पाउडर यूज़ कर सकती हैं, बट मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि वैक्सिंग के पहले आप थोड़ा सा पाउडर यूज़ कर लें, इससे स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है और वैक्सिंग काफ़ी ज़्यादा ईजिली से हो जाती है। आप देख सकते हो स्पैचुला की हेल्प से आपको वैक्स लगाना स्टार्ट करना है, बिल्कुल पतली लेयर आपको लगानी स्टार्ट करनी है। आप देख सकते हो मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। ये वैक्स काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल वाली वैक्स है, ओनली सिक्सटी रुपीज़ में आपको ये वैक्स लोकल स्टोर से मिल जाएगी। तो आप देख सकते हो जिस डायरेक्शन में आपके बाल है उस डायरेक्शन में आपको वैक्स लगानी है और स्ट्रिप भी आपको उसी डायरेक्शन में लगानी है। आप देख सकते हो ये वैक्स एक ही बार में आपकी टैनिंग को भी सारी निकालती है और जो भी आपके अनवांटेड हेयर है उससे भी निकाल देती है। आप डिफरेंस देख सकते हैं, एक ही बार में जो भी बाल थे वो भी निकल गई है और अनवांटेड जो भी हमारी टैनिंग थी वो भी सारी निकल गई है। जिस डायरेक्शन में आपके बाल है उस डायरेक्शन में ही आपको वैक्स को लगाना है। आप देख सकते हो स्पैचुला की हेल्प से आपको बिल्कुल अच्छे से पतली सी लेयर लगानी है, ज़्यादा मोटी भी आपको लेयर नहीं लगानी है। अगर आपकी Back पे neck पे काफ़ी ज़्यादा टैनिंग हो रखी है, काफ़ी ज़्यादा हेयर है आपकी Back पे, तो आप वैक्स करवा सकती हैं। क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम रेज़र का यूज़ करते हैं या वीट का यूज़ करते हैं तो हमारे बाल उससे इतनी ज़रा अच्छे से नहीं निकलते, बट वैक्स से हमारी सारी टैनिंग भी निकल जाती है और हमारे अनवांटेड हेयर भी। तो आप वैक्स करवा सकते हैं। तो आप देख सकते हो जिस डायरेक्शन में आपके बाल है उस डायरेक्शन में ही आपको स्ट्रिप लगानी है। आप देख सकते हो बिल्कुल पतली आपको लेयर लगानी है। अगर आप ज़्यादा मोटी लेयर लगाएंगे तो आपके बाल इतनी ज़रा अच्छे से नहीं निकलेंगे। आप देख सकते हो बिल्कुल आपको पतली सी लेयर लगानी है, जिस डायरेक्शन में आपके बाल है उसी डायरेक्शन में ही बाद में आपको स्ट्रिप लगानी है। एक ही बार में जो भी आपके अनवांटेड हेयर होगी या जो भी अनवांटेड टैनिंग होगी वो सारी निकल जाएगी। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा Back में टैनिंग की प्रॉब्लम, रेड स्किन है, काफ़ी ज़्यादा डेड सेल्स हैं, तो आप वैक्स करवा सकती हैं। इससे जो भी आपको टैनिंग होगी वो सारी निकल जाएगी। इस तरीके से neck पे भी हम वैक्स लगा देंगे, आप देख सकते हो। अगर आपकी neck पे काफ़ी ज़्यादा हेयर है तो वैक्स से वो काफ़ी ज़्यादा ईजिली से निकल जाएंगे।
आप देख सकते हो मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ। फिर जिस डायरेक्शन में आपके बाल है, उसी डायरेक्शन में ही आपको स्ट्रिप लगानी है। एक ही बार में जो भी आपके सारे बाल है, वो निकल जाएँगे। आप देख सकते हो आप कोई भी वैक्स ले सकते हैं जो आपको सूट करे। ये वैक्स भी काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो आप देख सकते हो अच्छे से हमने इस तरीके से वैक्सिंग की है। अगर आप यही मेथड फॉलो करके वैक्सिंग करेंगे, एक ही बार में जो भी टैनिंग होगी, सारे डेड स्किन होगी, जो अनवांटेड हेयर हो गए, वो सारे निकल जाएँगे। तो वैक्सिंग से पहले आप कोई भी पाउडर का यूज़ कर सकते हैं, उससे एक ही बार में आपके सारे जो बाल होते हैं वो निकल जाते हैं। आप देख सकते हमने यहाँ पे हिमालय का पाउडर यूज़ किया था, आप कोई भी ब्रांड का पाउडर ले सकते हैं। आप देख सकते हो जिस डायरेक्शन में आपके बाल होंगे उसी डायरेक्शन में ही आपको स्ट्रिप का यूज़ करना है। जो ये वाली स्ट्रिप है इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आप चाहें तो बड़ी वाली स्ट्रिप्स यूज़ कर सकती हैं, जो छोटी वाली स्ट्रिप्स होती है उससे इतनी ज़्यादा अच्छे से बाल नहीं निकल पाते। फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.